Hello friends, welcome to my channel diet and fitness. मैं हूं आपकी होस्ट Dietician Akanksha और आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूं कि Green Tea के अलग-अलग प्रकार कौन से हैं और Green Tea के हमारे शरीर को कौन से कौन से फ़ायदे होते हैं। तो दोस्तों, जैसे कि आप जानते हो कि आजकल Green Tea बहुत ही ज़्यादा फेमस होने लगा है। ख़ास तौर पे जो लोग वज़न कम करते हैं उन्हें अगर आप देखो तो वो ज़्यादा Green Tea पीना प्रेफर करते हैं। आजकल बहुत सारे लोग ऐसे समझते हैं कि Green Tea पीने से वज़न कम होता है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर आप सिर्फ Green Tea पी रहे हो और कोई भी डाइट या फिर कोई भी एक्सरसाइज नहीं कर रहे हो तो उससे आपका वज़न कम नहीं होगा। लेकिन Green Tea जो होता है उसकी प्रोसेसिंग जब भी होती है तो ऑक्सीडेशन कम किया जाता है उसका, यानी कि ज़्यादा ऑक्सीडेशन नहीं किया जाता है, इसीलिए वो थोड़ा प्राकृतिक यानी कि नेचुरल चाय जिसे हम कह सकते हैं, ऐसे Green Tea हमें मिल जाती है। उसी के साथ साथ बहुत सारे लोग ऐसे समझते हैं कि इसमें कैफ़ीन का प्रमाण नहीं होता है। Green Tea के अंदर भी कैफ़ीन का प्रमाण होता है, लेकिन कॉफ़ी के जितना वो नहीं होता। कॉफ़ी के मुकाबले बहुत ही कम प्रमाण होता है कैफ़ीन का इसमें। अगर आप वज़न कम करना चाहते हो या फिर अदरवाइज़ भी आप Green Tea का सेवन अगर करते हो तो उसके हमारे शरीर को काफ़ी सारे फ़ायदे होते हैं। ये ना कि सिर्फ वज़न कम करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन शरीर के बाकी जो फंक्शंस होते हैं उनके लिए ये काफ़ी मदद करता है। तो इसीलिए दोस्तों आज की वीडियो में हम यही देखेंगे कि अल-, Green Tea के अलग-अलग प्रकार, अलग-अलग फ्लेवर्स कौन से कौन से हैं और इन सारे फ्लेवर्स का, इन सारे प्रकारों का हमारे शरीर के लिए कौन सा फ़ायदा होता है। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज का हमारा वीडियो। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आपको याद दिला दूं कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हो और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। आज की वीडियो में दोस्तों सबसे पहले हम Green Tea ke fayde यानी कि बेनिफिट्स देखेंगे और उसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि Green Tea के अलग-अलग फ्लेवर्स कौन से आते हैं और कौन से फ्लेवर का क्या-क्या फ़ायदा होता है। सबसे पहला देखते हैं वज़न कम करने के लिए। तो जैसे कि मैंने अभी बताया कि सिर्फ Green Tea से वज़न कम होता है ऐसा कुछ भी नहीं होता, लेकिन जब भी आप Green Tea पीते हो तो आपका शरीर का मेटाबॉलिज्म जो होता है वो इम्प्रूव होता है, मेटाबॉलिज्म बढ़ जाता है और उसके कारण ये वज़न कम करने के लिए हमारे शरीर की मदद करता है। क्या होता है दोस्तों, अगर आप वज़न कम करना चाहते हो और अगर आप चाय कॉफ़ी पीते हो तो थोड़ी-थोड़ी शक्कर उसमें जाती है, या फिर ऐसे भी अगर आप देखो तो चाय कॉफ़ी को अगर आप रिप्लेस कर दो हमारे Green Tea से तो फिर जो भी शक्कर अतिरिक्त जाती है हमारे शरीर में उसका प्रमाण भी कम होगा और Green Tea के शरीर को जो बाकी के फ़ायदे होते हैं वो भी मिलेंगे। तो अगर आपको वज़न कम करना है तो आपकी रेगुलर चाय या कॉफ़ी को आप Green Tea से रिप्लेस कर दीजिए और उसके साथ एक अच्छा सा डाइट और अच्छी खासी एक्सरसाइज यानी कि व्यायाम करना भी बहुत आवश्यक है।
ऐसा अगर आप करते हो तो आपका वज़न कम करने की जो प्रोसेस होती है वो बहुत जल्दी जल्दी होगी, यानी कि जो समय लगता है वज़न कम करने के लिए उसे कम करने के लिए ज़रूर मदद होगी। दूसरा फ़ायदा है कोलेस्टेरॉल कम करने के लिए। तो Green Tea जो होता है वो हमारे शरीर से बुरा कोलेस्टेरॉल यानी कि एलडीएल जिसे हम कहते हैं उसका स्तर कम करने के लिए मदद करता है और हृदय रोग का खतरा कम करने के लिए भी ये मदद करता है। उसी के साथ साथ जब भी आप Green Tea पीते हो तो शरीर का जो फैट होता है, जो चर्बी होती है, उसका बर्निंग यानी कि जो चर्बी घटाने का जो रेट होता है वो अच्छा हो जाता है। तो शरीर की चर्बी ये कम करता है, उसी के साथ साथ शरीर का जो कोलेस्टेरॉल होता है उसे भी ये नियंत्रित करता है। तो इस प्रकार से ये हृदय रोग के लिए या फिर कोलेस्टेरॉल कम करने के लिए काफ़ी मदद करता है। तीसरा फ़ायदा है हमारी दांतों के लिए। Green Tea के अंदर जो पॉलीफेनॉल्स पाए जाते हैं वो हमारे दांतों का सारे जो इन्फेक्शंस होते हैं, अलग-अलग प्रकार के बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, वायरल इन्फेक्शन है, ऐसे सारे इन्फेक्शन से यानी कि संक्रमण से बचाव करने के लिए काफ़ी मदद करता है। और जो कैविटीज़ हो जाती है दांतों के अंदर उससे भी ये हमारे दांतों की रक्षा करता है। तो इसीलिए Green Tea का सेवन अगर आप करते हो तो कैविटीज़ का खतरा जो होता है वो कम होता है और उसी के साथ साथ मुंह में कोई इन्फेक्शन है या फिर दुर्गंधी जो होती है उसे कम करने के लिए भी ये मदद करता है। चौथा फ़ायदा है हमारे दिमाग के लिए। Green Tea के सेवन से तनाव यानी कि स्ट्रेस जो होता है वो कम होता है। तो उसके कारण हमारे दिमाग का जो फंक्शन होता है, जो हमारे दिमाग की कार्य प्रणाली होती है, उसे बढ़ावा देने के लिए ये मदद करता है। और इसी के कारण ये हमारी एकाग्रता जो होती है, कंसंट्रेशन जिसे हम कहते हैं, उसे भी बढ़ाता है। ये माना जाता है कि न्यूरॉन्स जो होते हैं हमारे दिमाग के, उसके ऊपर Green Tea बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव असर डालता है। तो उसी के कारण फिर हमारे दिमाग के लिए हमारी जो एकाग्रता होती है, मेमोरी पावर होती है, उसके लिए ये काफ़ी अच्छा है। और जब भी कोई तनाव आता है, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस आता है, ऐसे समय पे अगर आप Green Tea लेते हो तो आपको बहुत ही तरोताज़ा महसूस होगा और जो भी आलस आ जाता है कभी-कभार, उसे कम करने के लिए, उसे मिटाने के लिए ये मदद करेगा। पांचवा फ़ायदा है हमारी त्वचा और हमारे बालों के लिए। Green Tea के अंदर काफ़ी अच्छी मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट्स पाए जाते हैं। उसी के साथ साथ इसमें जो बाकी के विटामिन्स होते हैं उसके कारण ये हमारे बालों का झड़ना कम करता है। उसी के साथ ये बालों को बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और नरम बनाता है, अच्छे से नमी देता है बालों को। और हमारी त्वचा के लिए भी ये काफ़ी अच्छा है क्योंकि इसमें एंटीऑक्सीडेंट है तो त्वचा की शुद्धि, अंदर से जो सफाई हम बोलते हैं, वो करने के लिए ये मदद करता है। हानिकारक फ्री रेडिकल से ये हमारा त्वचा का बचाव करता है। उसी के साथ साथ सूरज की किरणों के वजह से जो भी त्वचा का डैमेज होता है, नुकसान होता है, उसे कम करने के लिए भी ये काफ़ी लाभदायक है।
तो ये सारे फ़ायदे थे दोस्तों Green Tea के हमारे शरीर के लिए। अब हम देखेंगे कि Green Tea के कौन से कौन से फ्लेवर्स आते हैं और उन फ्लेवर्स के हमारे शरीर को क्या फ़ायदे होते हैं। सबसे पहला फ्लेवर है हनी लेमन। तो हनी लेमन यानी कि शहद और नींबू के फ्लेवर का Green Tea जो आता है वो बहुत ही ज़्यादा कॉमन है। ज़्यादातर लोगों में अगर आप देखो तो बहुत सारे लोग इसी फ्लेवर का Green Tea पीते हैं, जो कि अच्छे से शरीर का हमारे डिटॉक्स करता है और हमारी सेहत के लिए काफ़ी अच्छा होता है। तो जैसे भी मैंने अभी सारे फ़ायदे बताए Green Tea के, वो सारे फ़ायदे इस Green Tea से हमारे शरीर को होते हैं। दूसरा फ्लेवर है तुलसी फ्लेवर। तो ये तुलसी के फ्लेवर का भी Green Tea आता है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है ये टेस्ट में। उसी के साथ साथ ये हमारी इम्यूनिटी यानी कि रोग प्रतिकार शक्ति बढ़ाने के लिए मदद करता है, स्टैमिना बढ़ाने के लिए मदद करता है और हमारे पाचन के लिए भी अच्छा होता है। तीसरा है पुदीना। पुदीना फ्लेवर का Green Tea जो आता है वो हमारा मूड अच्छा करने के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहता है और हमारी जो एसिडिटी की समस्या होती है उसे भी ये कम करता है। और टेस्ट की अगर हम बात करें तो टेस्ट में भी बहुत ही अच्छा एकदम रिफ्रेशिंग सा फ्लेवर होता है ये। तो अगर आपको एसिडिटी की समस्या है तो आप इस पुदीना फ्लेवर के Green Tea का सेवन कर सकते हो। चौथा है कैमोमील Green Tea. तो कैमोमील फ्लेवर का एक Green Tea आता है जो कि स्ट्रेस या फिर तनाव जिन लोगों को आता है उन लोगों का तनाव कम करने के लिए बहुत ज़्यादा मदद करता है और ख़ास तौर पे ये अच्छी नींद लगने के लिए काफ़ी मदद करता है। तो जिन जिन लोगों को ये प्रॉब्लम होती है कि नींद नहीं आती है या फिर अच्छी नींद नहीं आती है, ऐसे लोगों ने रात से रात में सोने के पहले अगर कैमोमील Green Tea का सेवन किया तो अच्छी नींद लगने के लिए ये काफ़ी मदद करेगा। पांचवा है Himalayan green tea. Himalayan green tea एक आता है फ्लेवर मार्केट में। ये जो है हमारे पाचन को सुधारने के लिए काफ़ी मदद करता है और रक्तचाप जो होता है, ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम जो होती है उसे कम करने के लिए यानी कि रक्तचाप नियंत्रित करने के लिए ये काफ़ी मदद करता है। उसी के साथ साथ थोड़ा सा जब भी आलस आता है या फिर चिड़चिड़ापन होता है, कुछ करने का मन नहीं करता है, ऐसे समय पे लेने के लिए भी ये Green Tea काफ़ी अच्छा है। छठा है जैस्मिन Green Tea. तो जैसे कि आपने नाम से ही पहचान लिया होगा जैस्मिन का यानी कि फूलों के स्वाद का जो Green Tea आता है उसकी महक यानी कि उसके अरोमा और उसका स्वाद जो होता है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। धीमी धीमी सी महक आती है इसकी, तो काफ़ी अच्छा होता है। ख़ास तौर पे अर्थराइटिस की प्रॉब्लम जिन लोगों को है उन लोगों को लेने के लिए ये काफ़ी अच्छा रहेगा। ये Green Tea भी एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर है और रक्तचाप के मरीज़ों के लिए भी ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। तो जिन लोगों को अर्थराइटिस या फिर रक्तचाप की प्रॉब्लम है ऐसे लोग जैस्मिन Green Tea का सेवन ज़रूर कर सकते हैं। सातवां फ्लेवर है लेमन जिंजर।
तो लेमन जिंजर यानी कि नींबू और अदरक के फ्लेवर का Green Tea आता है। ख़ास तौर पे सर्दी ज़ुकाम को कम करने के लिए काफ़ी अच्छा होता है। तो सर्दियों के दौरान जब भी ऐसा लगता है कि सर्दी है, ज़ुकाम है या फिर थ्रोट इन्फेक्शन, गले का इन्फेक्शन हो जाता है, ऐसे समय पे गर्मा गर्म आप लेमन जिंजर Green Tea पीते हो तो काफ़ी ज़्यादा मदद होगी, गले को काफ़ी आराम मिलेगा। आठवां फ्लेवर है सिनेमन एप्पल। तो सिनेमन एप्पल यानी कि दालचीनी और सेब के फ्लेवर का भी आता है। वो फ्लेवर भी थोड़ा अच्छा होता है, लेकिन बहुत सारे लोगों को वो फ्लेवर पसंद नहीं आता, थोड़ा अलग सा लगता है। लेकिन जिन लोगों को डायबिटीज़ की समस्या है, ऐसे लोगों के लिए ये Green Tea का सेवन करना काफ़ी लाभदायक रहेगा, क्योंकि इसमें दालचीनी का जो फ्लेवर होता है, दालचीनी है, तो इसीलिए हमारी जो शुगर लेवल्स होती है उन्हें नियंत्रित करने के लिए ये काफ़ी मदद करता है। तो ये इतने सारे फ्लेवर्स आते हैं Green Tea के। उसी के साथ साथ पीच है, क्रैनबेरी है, स्ट्रॉबेरी है, ऐसे बहुत सारे अलग अलग फ्लेवर्स के Green Tea आते हैं। तो आपको जो भी समस्या है उसके हिसाब से अब आप Green Tea का फ्लेवर चुन सकते हो। फ़िलहाल के लिए बस इतना ही दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, अपने दोस्तों के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ इस वीडियो को शेयर भी करें। और अगर आपको कोई भी सवाल है तो वो आप कमेंट्स में मुझसे पूछ सकते हो, या फिर आप कमेंट्स में मुझे ये भी बताइए कि ऐसे और कौन से कौन से टॉपिक्स के ऊपर आप वीडियोस देखना चाहते हो। मैं अब आपसे मिलती हूँ अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।